नवस्कार आप देख रहे हैं कि तान्ष टीवी प्रस्तुत है समाचार हुसेन अबास से समवादाता विकास कुमार की रिपोर्ट हुसेन अबास शेहर के जै प्रकाश चौक पर मचली की दुकान के पास पडोस के लोगों को दुर्गंद से जीना मुहाल हो गया है दुरगंद के कारण राह गीरों को परेशानी हो रही है इस पर नगरपंचक मॉन बैठी है पासपडोस के दुकानदारों का कहना है कि मशली के दुरगंद से अन्य दुकानदार की ग्रहकों को हो रही है परिशानी लोगों का कहना है कि पहले एक मशली वाला दुकान लगाता था लेकिन दिनों दिन संख्या बढ़ती जा रही है हुसेनबाद के जैपरकाश चौक शहर के एक केंदर जैसा है जहां लोगों की भीड लगी रहती है ऐसी जगह पर मश्ली की दुकान लगा कर गंदगी फैलाना ठीक नहीं है शाम के समय यहां बहुत से लोगों का जमावडा होता है जैपरकाश चौक के समीप रहने वाले लोग मश्ली के दुरगन से परिशान है चौक के चबूतरे पर मख्यां बैठी रहती है सभी प्रतिनीदियों की नजर के सामने हैं तब भी सभी मौन है लोगों का कहना है कि यहां से मश्ली वाजार को अतिशिक्र हटवाए जाए धन्यवाद के लिएे देएल नचे कमेनके नचे ब hastaफ कि एुरगने है मौन कि भी सिर्टों का रहते हैं ऌक जाएख प्रति है